करते हैं, यह काफी चिंता का विषय है। जो दो कमेंट आए हैं परसों navjot singh sidhu के Advisors द्वारा, वह बहुत ही चिंताजनक है। navjot singh sidhu कांग्रेस के नवनिर्वाचित प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष हैं और उनके दो Advisors, एक डॉक्टर प्यारेलाल गर्ग और दूसरे मालविंदर सिंह माली, इन दोनों ने बहुत ही विवादित बयान दिया है। उस बयान को लेकर मैं आपके सामने आया हूं, जिसके विषय में राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय जगत प्रकाश नड्डा जी ने भी अपने ट्वीट में कहा है। मालविंदर सिंह माली जी का कहना है कि जो जम्मू कश्मीर है वो हिंदुस्तान का इंटीग्रल पार्ट नहीं है, वो भारत का अभिन्न अंग ही नहीं है। Jammu Kashmir, Kashmir is not a part of India and India is an illegal occupant of Kashmir. Congress party के एक बड़े नेता का, जो कि एडवाइजर है कांग्रेस के अध्यक्ष के पंजाब में, उनका मानना है कि कश्मीर भारत का हिस्सा नहीं है और वो सीरीज ऑफ फेसबुक पोस्ट्स डालते हैं। मैं वो पोस्ट आपको पढ़ के सुनाना चाहूंगा। Kashmir is a country of Kashmiri people, just like two new countries, India and Pakistan, were founded in 1947 on two pieces of Punjab and Bengal. Similarly, on the rules of United Nations Organization, by violating the decisions of Kashmir alliance with India, Kashmir has been divided into two parts of the country. First Pakistan and now India has illegal occupation. Second Facebook posting, if Kashmir was part of India like other states of the country, then what was the agreement made with King Hari Singh of Kashmir on 1947? Question mark. Third, what was the meaning of Article 370 and 35A, which gave special status to Kashmir in Constitution of India? Next question, why was Kashmir issue taken to the United Nations Organization and what resolution was passed to resolve the dispute?
और आपको सीधे लिए चलेंगे केंद्रीय मंत्री हरदीप सिंह।
Special status to Kashmir in Constitution of India? Next question, why was Kashmir issue taken to the United Nations Organization and what resolution was passed to resolve the dispute that India and Pakistan agreed to implement? ऐसे बहुत सारे सवाल
तो संबित पात्रा को आप सुन रहे थे जो कि प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए और कांग्रेस पार्टी पर हमलावर होते हुए नजर आए। उन्होंने साफ तौर पे कहा कि पंजाब कांग्रेस में फूट पड़ी हुई है। जिस तरीके से navjot singh sidhu के दो सलाहकारों ने जो पोस्ट किए थे, भारत विरोधी पोस्ट और जो बयान दिया था, उसके बाद से ही लगातार कांग्रेस पार्टी पर भारतीय जनता पार्टी हमलावर होती हुई नजर आ रही है। और अब ये सवाल उठाते हुए संबित पात्रा कि कांग्रेस पार्टी जो कि अपने घर में ही घिरी हुई है और देश के खिलाफ इस तरीके के बयानबाजी, इस तरीके के पोस्ट बर्दाश्त नहीं होंगे, क्योंकि ये सीधे तौर पर राष्ट्रीय सुरक्षा से खिलवाड़ है। Sidhu के सलाहकार गैर
यूनाइटेड नेशन में कश्मीर के मसले को लेकर के आज तक कांग्रेस पार्टी जवाहरलाल नेहरू जी के उस गलती के साथ खड़ी है और दुख के साथ हमें कहना पड़ रहा है और हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने इस विषय पर सवाल उठाया है।
कि इस प्रकार की पोस्टिंग डाली जाएगी कि यूनाइटेड नेशन अब डिसाइड करे कि जम्मू कश्मीर किसका है। ये किस प्रकार की घिनौनी बातें कांग्रेस पार्टी के लीडर करते हैं। आर्टिकल 370 और आर्टिकल 35 ए के बारे में आपने सवाल पूछा है और मैं बताना चाहूंगा, और अध्यक्ष जी ने बिल्कुल सही कहा है, इसमें जो कांग्रेस का आला कमान है, जो हाई कमांड है, कांग्रेस के जो बड़े नेता हैं, वो सब इसमें सम्मिलित हैं। ये केवल एडवाइजर ऐसा कह ही नहीं सकता है। जब तक कि सोनिया जी और राहुल जी की हामी नहीं होगी तब तक ये कांग्रेस के बाकी लोग कह ही नहीं सकते हैं। कहीं ना कहीं आप याद करिए, जिस दिन अमित शाह तत्कालीन उस समय गृह मंत्री और उस समय जब आर्टिकल 370।
तो बीजेपी नेता संबित पात्रा इस वक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए और Sidhu के दो सलाहकारों द्वारा दिए गए बयान और पोस्ट को लेकर सवाल उठाते हुए, क्योंकि उन्होंने 370, धारा 370 और 35 से हटाए जाने को लेकर सवाल उठाते हुए कहा था कि अगर भारत का अभिन्न अंग है कश्मीर तो फिर 370 और 35 से क्यों हटाया गया। मलविंदर सिंह माली का बयान निंदनीय है, कांग्रेस पार्टी में फूट पड़ी है और ये राष्ट्रीय सुरक्षा से सीधे तौर पर खिलवाड़ है।